फैंस sidnaaz को पसंद ही नहीं करते बल्कि उनसे प्यार करते हैं। और ये फैंस नहीं भाई फैमिली है, क्योंकि जिस तरह से सपोर्ट sidnaaz के लिए फैंस दिखाते हैं ना, सचमुच ऐसा कभी कोई फैंडम हुआ ही नहीं है आज तक, और मुझे तो लगता है ना ही कभी होगा। अगर हम शहनाज की बात करें तो बिग बॉस थर्टीन में जब शहनाज नई नई आई थी, उन्हें सिर्फ पंजाबी इंडस्ट्री में लोग जानते थे, पूरे इंडिया में और वर्ल्ड में लोग इतना नहीं जानते थे। लेकिन शहनाज ने अपनी सच्चाई से और अच्छाई से सबका दिल जीत लिया। वहीं अगर हम सिद्धार्थ की बात करें तो उन्होंने भी फैंस के दिलों पर राज किया और आज ShehnaazGill सोशल मीडिया पर भाई छाई हुई है, उनके आगे कहीं कोई टिकता ही नहीं। हालांकि ShehnaazGill तो अभी इंडस्ट्री में नई नई है, उसके बावजूद उन्होंने उन तमाम हस्तियों को पीछे छोड़ दिया है जो कि कई सालों से इंडस्ट्री में है और वो काम कर रहे हैं। गाइस सोशल मीडिया की बात करें और अगर हम यूट्यूब की बात करें, वहाँ भी ShehnaazGill छाई हुई है भाई, छाई हुई है गाइस। यूट्यूब पर सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला हैशटैग कौन सा है और उसकी एक लिस्ट सामने आई है, तो हम स्टार्ट करते हैं नंबर फाइव से। नंबर फाइव पर है hashtag Jasmine Bhasin forty one K plus के साथ। नंबर फोर पर है hashtag Himanshi Khurana forty three K plus के साथ। नंबर थ्री पर है hashtag Rubina dilaik fifty K plus के साथ। नंबर टू पर है hashtag Hina Khan fifty nine K plus के साथ। वहीं नंबर वन पर है hashtag ShehnaazGill ninety K plus के साथ। मतलब यूट्यूब पर सबसे ज़्यादा हैशटैग फीमेल्स में अगर यूज़ होता है तो वो है ShehnaazGill. और गाइस आप डिफरेंस देख सकते हैं, तो ह्यूज डिफरेंस है गाइस शहनाज और बाकी की अदाकाराओं के बीच, और वो भी तब जब ShehnaazGill इंडस्ट्री में नई नई है और अभी तो उन्होंने शुरुआत की है, बिग बॉस थर्टीन ख़त्म हुए भी इतना वक्त हो गया है, उसके बावजूद फैंस इसी तरह से शहनाज को, sidnaaz को सपोर्ट करते हैं और हमेशा ही करते रहेंगे। तो गाइस क्या है कहना आपका इस बारे में कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरे न्यू वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस आप तक पहुँच पाएंगे जल्द से जल्द। Thanks for watching guys.